हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे सूजी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, एकदम क्रिस्पी चटपटा नाश्ता। इस नाश्ते को बनाना भी बहुत आसान है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो आप इस नाश्ते को कभी भी बना करके खा सकते हैं। जब आपको नाश्ते में कुछ चटपटा और क्रिस्पी कुछ नया खाने का मन हो तो ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप सभी को बहुत पसंद आएगी। recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए फ्रेंड, बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर आपको लेना है एक कप सूजी। आप यहाँ पर सूजी कोई भी ले सकते हैं, बारीक या फिर मोटी। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप गेहूँ का आटा और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। और साथ ही इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर ऑयल। मैं यहाँ पर दो चम्मच ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ। और बस इन सारी चीज़ों को डालने के बाद बढ़िया सा इनको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो ऑयल डालेंगे तो आपका नाश्ता बहुत ज़्यादा बढ़िया सा क्रिस्पी खस्ता बन के तैयार होगा। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना। पानी यहाँ पर हल्का सा गर्म पानी ऐड कीजिएगा। इससे क्या होगा, आपकी जो सूजी है वो बढ़िया सा फूल जाएगी। और आप नॉर्मल पानी से भी आटा गूँथ सकते हैं, पर थोड़ा सा टाइम लगेगा आटे को सेट होने में। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमने इसका एक डो तैयार कर लिया, वो भी मीडियम। जैसे पूड़ी के लिए डो तैयार करते वैसे डो तैयार करना है आपको। और बस इसे से इसे ढक करके सेट होने के लिए रख दीजिएगा ताकि जो सूजी है वो बढ़िया से फूल जाए। अब हम चलते तैयार करते हैं इसकी टेस्टी सी स्टफिंग। इसके लिए यहाँ पर पैन में दो चम्मच ऑयल डालना है और इसमें ऐड करना है यहाँ पर कुछ सब्जियाँ। मैंने यहाँ पर प्याज, टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च और ये हरी मिर्च ली है। सबसे पहले यहाँ पर प्याज डाल देंगे। प्याज को हल्का सा फ्राई करेंगे जब तक प्याज पे अच्छे से गोल्डन कलर और प्याज बढ़िया सा सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पर प्याज को आपको तब तक ही फ्राई करना है। ये देखिए, तो बस ऐसे लगातार चलाते जाएगा। गैस का फ्लेम आप स्टार्टिंग से मीडियम रखिएगा। और बस देखिए प्याज पे बढ़िया से गोल्डन कलर आ चुका है। तो इसमें शिमला मिर्च और ये हरी मिर्च ऐड कर देंगे और बस इनको डाल करके अच्छे से इनको बढ़िया सा फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर शिमला मिर्च को ऐसे लगातार चलाते जाएगा, इससे आपकी शिमला मिर्च हल्की सी फ्राई हो जाएगी, एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। और बस अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर टमाटर। मैंने यहाँ पर एक टमाटर का इस्तेमाल किया है और बस इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर वन चौथाई टीस्पून हल्दी का पाउडर, वन चौथाई टीस्पून यहाँ पर धनिया का पाउडर। और बस इन सभी मसालों को अच्छे से इस वेजिटेबल में मिक्स करना और इन्हें हल्का सा भून लेना है। और बस मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था। अब इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर नमक। तो मैं यहाँ पर पूरी स्टफिंग के हिसाब से नमक ऐड कर रही हूँ और बस अच्छे से इनको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टमाटर भी है वो भी हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं। बस अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर एक कप पानी।
पानी डालने के बाद इनको बढ़िया सा मिक्स कर लेना है और पानी में एक बढ़िया सा उबाल आने देना है। तो देखिए पानी में अच्छे से उबाल आने लगा है तो मैं इसमें एक कप यहाँ पर सेवई ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर सेवई को पहले से भून करके रख लिया था। तो एक कप सेवई के लिए एक कप पानी का इस्तेमाल आपको करना है यहाँ पर और बस सेवई डालने के बाद अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया। आपको यहाँ पर करना है क्या फ्रेंड, आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है, इसे ढक करके पकाइएगा। और देखिए इसे पकते हुए कम से कम इसे सात से आठ मिनट हो चुकी है और ये बहुत ही बढ़िया से कुक हो चुकी है। देख सकते हैं एकदम खिली खिली यहाँ पर हमारी सेवई बन करके तैयार हो चुकी है। तो आप इसे ब्रेकफास्ट में भी इसे इस तरीके से बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं इसकी नाश्ते के लिए स्टफिंग तैयार कर रही हूँ, वो भी सेवई से। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक चम्मच टमाटो केचप और थोड़ा सा ब्लैक सोया सॉस डाल रही हूँ। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है और बस अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। तो अब हम इसमें एक चम्मच थोड़ा सा मैगी मसाला ऐड करेंगे और बस अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर इसकी जगह गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। बस ये लीजिए, यहाँ पर हमारी खिली खिली टेस्टी सी सेवई बनके तैयार है। इसे मैंने एक बर्तन में निकाल लिया और देख सकते हैं कितनी ज़्यादा खिली खिली सेवई बनी है। अब ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इसे ठंडा होने देंगी। तो इधर हमने एक बाउल लिया, इसमें आधा कप मैं यहाँ पर मैदा ले लूँगी और थोड़ा सा कलौंजी और यहाँ पर चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और एक चम्मच वाइट तिल और टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर दीजिएगा नमक, थोड़ी सी फ्रेश धनिया की पत्ती डालना है और बस इसमें पानी ऐड करते हुए इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है। तो एक साथ ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालेगा, नहीं तो मिक्सचर बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा या फिर एक साथ ज़्यादा पानी डाल देने इसमें लम्स बन जाते हैं। इसे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इसे मिक्स करते जाना है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर आपको ऐसा एक बैटर बना करके तैयार कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे नाश्ते की पूरी तैयारी हो चुकी है। तो चलिए अब यहाँ पर डो चेक कर लेते हैं। तो देखिए नाश्ते का जो डो है वो भी बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है। जो सूजी है वो अच्छे से एकदम फूल के एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो चुका है डो। तो इस डो से हम यहाँ पर एक इतना पोर्शन अलग करेंगे, ये देखिए ऐसे। और इसे हथेली पे रखते हुए इसे राउंड राउंड करना और इसे ऐसे चिप फ्लैट यहाँ पे ऐसी टिक्की बना लीजिए और बस इसके बाद इस पर थोड़ा सा सूखा मैदा या फिर आटा लगा के आप इसे बेल सकते हैं और बस इस तरीके से आपको अच्छे से बेल करके तैयार कर लेना है, ये देखिए। और बस अगर आपका जो डो है आपने परफेक्ट बनाया तो बेलने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। अगर डो गीला हो जाएगा ज़्यादा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है इसे बेलने में, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा आटा लगाने की ज़रूरत पड़ जाएगी। अब हम इसमें क्या करें, इसे इस तरीके से कटोरी से हम इसे कट कर लेंगे, ये देखिए। और बस इसका जो पोर्शन है इसे हटा देंगे एक्स्ट्रा। और देख सकते हैं ऐसे यहाँ पर हमने चार ऐसी पूड़ियाँ बना के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर सेवई का जो हमने स्टफिंग बना के तैयार किया था, थोड़ा थोड़ा सा स्टफिंग इसके ऊपर डालते जाएंगे, ये देखिए। तो यहाँ पर बहुत ही कम स्टफिंग तैयार आपको इसमें डालना है, ये देखिए।
और बस इसके चारों तरफ आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी लगा दीजिएगा। इससे क्या होगा, जब आप इस नाश्ते को फ्राई करेंगे तो आपका ये नाश्ता फ्राई करते समय बिल्कुल भी खुलेगा नहीं ऑयल में। ये देखिए, तो बस ऐसे आप इसे फोल्ड करेंगे, देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको इसे फोल्ड करना है। देखिए मैं जैसे नाश्ते का शेप दे रही हूँ, जैसे बना रही हूँ, एक बार इस अच्छे से देख लीजिए और इस तरीके से बनाएंगे तो आपका नाश्ता देखने में भी और खाने में भी दोनों टेस्टी होंगे। देखिए, तो अब ऐसे बनाने के बाद ऊपर से यहाँ पर थोड़ा सा पानी लगाना और साइड से इधर किनारे से लगा करके पानी, अब ऐसे दोनों कॉर्नर को पकड़ करके इसे इसे फोल्ड कर देना है। देखिए ऐसे चिपका दीजिएगा और देखिए कितना बढ़िया इस नाश्ते का लुक लग रहा है। तो ऐसे यहाँ पर मैंने सभी नाश्ते बना के तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने से पहले करना क्या फ्रेंड, यहाँ पर जो बैटर बना के हमने तैयार किया है इस बैटर में इस पीसेस को डालेंगे नाश्ते के और बस अच्छे से डिप करेंगे और इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो बस इससे बढ़िया से कोटिंग हो जाएगी नाश्ते के ऊपर और नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और बस इसे गर्मा गर्म ऑयल में हम इस नाश्ते को अच्छे से फ्राई करेंगे। तो पैन में जितने पीसेस आपके आ जाए उतने ही डालिएगा और जब आपको लगे एक तरफ बढ़िया सा क्रिस्पी हो चुका है तो एक साइड इसे पलट दीजिएगा। तो यहाँ पर नाश्ता एक तरफ बढ़िया सा क्रिस्पी हो चुका है, तब हम इसे एक साइड पलट देंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा नाश्ते के ऊपर कलर आने लगा है और ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी एकदम क्रिस्पी बन के तैयार होता है। और देख सकते हैं कि यहाँ पर नाश्ता बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर भी आ चुका है। तो चलिए इस स्टेज पर हम इसे निकाल लेते हैं। और ये लीजिए, ये हमारा बहुत ही टेस्टी गर्मा गर्म सूजी और सेवई का ये नाश्ता बन कर के तैयार हो चुका और खाने में भी बहुत टेस्टी है। एक बार इस नए तरीके से ये suji ka nashta ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत पसंद आएगा। और इस नाश्ते की खास बात क्या है फ्रेंड कि ये नाश्ता ठंडा होने के बाद भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना रहता है। तो आप इसे कभी भी बना के खाइए, आप फिर आपके घर में कोई भी छोटी मोटी सी पार्टी हो तब भी आप इसे बना सकते हैं। तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी है। recipe अच्छी लगे वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।